नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बत्तीस chest blouse cutting and stitching. तो यहाँ पे देखिए हमारा जो कपड़ा है वो इस तरीके से है, बॉर्डर वाला कपड़ा है। तो अगर आपके पास इस तरीके से कपड़ा आता है तो आप उसको कैसे काटेंगे। अब देखिए यहाँ पे डिजाइन बनी हुई है तो वो कुछ इस तरीके से है और फिर हमें बॉर्डर भी लेना है और बाजू भी हमें इसकी थ्री फोर बनानी है। तो कपड़े को अगर हम देखें तो इसको हमें कपड़े को इस तरीके से काटना है, जब भी हमारी बाजू भी थ्री फोर आएगी और आगे और पीछे के पल्लर भी आ जाएंगे। अगर हम इसको ऐसे काटेंगे तो यहाँ पे हमारा कपड़ा कम है, फिर छोटा होगा, इस तरीके से छोटा आएगा और हमें बाजू थ्री फोर बनानी है। तो देखिए कपड़े को देखते हुए हमें कटिंग करना है कि हमारा कपड़ा भी बच जाए और बाजू भी आ जाए हमारी। तो इसको देखिए हमें इसी तरीके से काटना पड़ेगा। तो देखिए हमारी चेस्ट बत्तीस है तो हम यहाँ पे सोलह इंच पे एक निशान लगाएंगे पहले। उसके बाद यहाँ पे हम गुंजाइश लेंगे, वो लेंगे हम चार इंच। चार इंच की हमने गुंजाइश ली है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे दो इंच की गुंजाइश भी ले सकते हैं, तीन इंच की भी ले सकते हैं, वो आपका कपड़ा है, आप अपने कपड़े के हिसाब से ले सकते हैं। अब देखिए कपड़े को हमें छोटा बड़ा करना है क्योंकि हमारा जो पीछे का जो लंबाई है वो हमारी चौदह इंच की है। पीछे का जो पल्लर है वो मैंने पंद्रह इंच की लंबाई ली है। आगे का पल्लर है जो हमारा कपड़ा लंबाई में ज़्यादा है वो चार इंच ज़्यादा है, तो उसको हम डबल तीरा लगाएंगे। इस पे हमें तुरपाई नहीं करनी है। तो यहाँ पे हम देखिए कपड़े को इस तरीके से डबल करेंगे। कपड़े को डबल करने के बाद यहाँ पे हम शोल्डर लेंगे, वो साढ़े पाँच इंच के लेंगे। आरोमल लेंगे वो लेंगे हम यहाँ पे छः इंच, क्योंकि हमने गुंजाइश ज़्यादा ली है तो हम यहाँ पे छः इंच के आरोमल रख रहे हैं। चौकूटा और यहाँ पे गोलाई, तो यहाँ पे मैंने आधा इंच की दूरी रखी है गोलाई में। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे रखेंगे ढाई इंच की, क्योंकि आप लोग बोल रहे हैं कि गला हमारा गोलाई में बताइए। तो देखिए अगर आप गोलाई में गले को रखना चाहते हैं तो ढाई इंच की चौड़ाई ले, लेकिन इसकी पाइपिंग आपको अच्छे से लगानी है, थोड़ी खींच के लगानी है। तो अगर आप पे पाइपिंग लगाना नहीं आता है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से पाइपिंग लगाना बताया है। और देखिए जब भी आप निशान लगाएंगे तो जो बंद वाली साइड है तो यहाँ पे आपको गले का निशान लगाना है, और जो खुली वाले पार्ट है हमारे यहाँ पे देखिए जो चार पल्लर है वहाँ पे हमें आरोमल का निशान लगाना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो हमने यहाँ पे ऊपर से शोल्डर का भी कट किया है क्योंकि ये जुड़ा हुआ था, और गले का भी और आरोमल का भी। अब हम इसमें से पीछे का पल्लर अलग रखेंगे।
अब आधा इंच हमें यहाँ पे आरोमल का कटिंग करना है, जो ज़रूरी है क्योंकि आगे की साइड झोल नहीं आए। और यहाँ पर लगाएंगे हम तीरे का निशान तेरह इंच पे। जो मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि तेरह इंच का निशान है वो कभी भी ऊपर की साइड नहीं जाएगा। इस तरीके से हम तीरे को इस तरीके से शेप में ऊपर की साइड लेंगे और फिर लगाएंगे हम यहाँ पे टक्स का निशान। तो टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो हमारी जो चेस्ट है वो बत्तीस है, तो पीछे का जो पल्लर है वो हमारा सोलह इंच का है। तो सोलह इंच का हम आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा हमारा आठ इंच। तो यहाँ पे आ जाएगा ये हमारा फिटिंग का निशान। आठ इंच का आधा करेंगे तो आएगा हमारा यहाँ पे चार इंच। तो ये हमारी जो मेन प्लेट है वो बीच की है, तो ये हमारी प्लेट है। और यहाँ पे हम दो दो इंच की दूरी रखेंगे प्लेटों में। एक निशान हम यहाँ पे लगाएंगे। यहाँ पे लगाएंगे हम कैंची के कट, दोनों साइड हमारे निशान अच्छे से बन जाएं। अब तीरा यहाँ पे जुड़ा हुआ है तो इसको हम अलग करेंगे, इसको ऐसे करके, और आधा इंच हम यहाँ पे कटिंग करेंगे ऐसे। तीरे को देखिए हम इस तरीके से डबल करके लगाएंगे ऐसे करके। तो ये हमारा आगे का हो गया और ये हो गया हमारा नीचे का तीरा। इस तरीके से हमारा तीरा आ जाएगा। पीछे की साइड हमारा ये बॉर्डर है और यहाँ पे बीच में हमारी ये प्लेट आएगी, जो हमारी ये पीछे की प्लेट है। और इसका गले की जो लंबाई रखेंगे वो हम आठ इंच की रखेंगे। अगर आप डीप गला बनाना चाहें इसका तो शोल्डर आपको फिर साढ़े पाँच इंच के नहीं रखने, फिर आपको पाँच इंच के रखने हैं इसके शोल्डर, क्योंकि हम यहाँ पे एक सिंपल सा गला बनाएंगे आठ इंच का, तो हमने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच शोल्डर लिए हैं। अगर आप डीप गला बनाएंगे तो आप पाँच इंच के शोल्डर रखें तो आपके कंधे गिरेंगे भी नहीं और गला भी अच्छा आएगा। अब देखिए यहाँ पे जो कपड़ा बचा हुआ है तो इसकी हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो कपड़े की लंबाई है बाजू की वो है सत्रह इंच और यहाँ पे जो चौड़ाई है वो है अठारह इंच। तो हम इसको इस तरीके से डबल करेंगे। अब यहाँ पे हमें लेना है चार इंच और इसको हमें ऊपर के साथ इस तरीके से लेके जाना है। तो देखिए वैसे हमारे यहाँ पे चौड़ाई ज़्यादा है, नौ इंच है, तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे कम भी कर सकते हैं इस तरीके से, क्योंकि झोल आती है फिर बाजू पे तो वो नहीं आनी चाहिए। तो हम यहाँ पे सोलह इंच की लंबाई रखेंगे कपड़े की, आठ इंच पे निशान लगा रहे हैं। डबल करने के बाद हमने इसको आठ इंच लिया है, क्योंकि ये नीचे की साइड पट्टी भी हमारे काम आ जाएगी।
अब यहाँ पे हम जैसे हमारी मोरी है 10 इंच, तो हमने यहाँ पे 5 इंच पे इस तरीके से निशान लगाना है। अब देखिए बीच में हम ऐसे निशान लगाएंगे तो जैसे आप लोग बोलते हैं कि आगे की साइड आप कटिंग नहीं करते हैं, तो आप लोग कटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आधा इंच इस तरीके से कटिंग कर लें, लेकिन आपको ध्यान रखना है इसको आगे की साइड ही जोड़ना है, गलती से आप इसको पीछे की साइड ना जोड़ें। यहाँ पे आप इस तरीके से निशान बना लें। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये बाजू भी कट गया है और इसको जो जुड़ा हुआ है उसको अलग करेंगे। ये हमारे बाजू कट गई। अब देखिए जो भी कपड़ा हमारे पास बचा है वो आरोमल का है और गले का है, तो इसमें से हमें गले की पट्टियां निकालनी है। तो यहाँ पे जुड़ा हुआ है हमारा जो गले का कपड़ा, इसको अलग करेंगे और इसको हमें ऐसे तिरछा करना है। अब यहाँ पे हमें लेना है 1 इंच। अब देखिए पट्टी हम किस तरीके से जोड़ेंगे वो भी मैं आपको बता दूं। इस तरीके से हमें पट्टी रखनी है और ऐसे करके हम इसको जोड़ेंगे। देखिए अगर आप पे पट्टी जोड़ना नहीं आता है तो प्लीज़ आप पाइपिंग वाला वीडियो देखें, जो गले में पाइपिंग आसान और सरल तरीके से मैंने आपको बताया वो आप ज़रूर देखें। तो यहाँ पे हमारे गले की जो पट्टियाँ हैं वो कट गई हैं। अभी आरूमल का जो कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें काज वाली और हुक वाली पट्टी निकालनी है। तो 2 इंच की हमें चौड़ाई रखनी है पट्टी की। तो जो भी कपड़ा बचता है उसको हमें ऐसे ही निकालना है। तो 2 इंच की चौड़ाई हमारी काज वाली पट्टी रहेगी और यहाँ पे 1.5 इंच की चौड़ाई हमें चाहिए वो हुक वाली पट्टी। ये हमारी हुक वाली पट्टी हो गई। अब यहाँ पे हमारा ये आगे का पल्लर है और ये हमारा पीछे का पल्लर है। अगर आप पे स्टिचिंग बिल्कुल नहीं आती है तो प्लीज़ आप चैनल में देख लें, मैंने स्टिचिंग का वीडियो अलग से बनाया है। ब्लाउज की जो स्टिचिंग है वो सबकी सेम होती है, लेकिन जो छोटी-छोटी टिप्स हैं वो आप ज़रूर देखें, क्योंकि स्टिचिंग का जो वीडियो वो अलग से बनाया है तो उसको आप ज़रूर देखें। तो जो आपके समझ में नहीं आया वो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं कोशिश करूँगी आपको और भी अच्छे से समझाने की। तो जो भी नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इससे क्या है आने वाली जो नई वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।